नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 39 इयर्स है, यानी दो तीन महीने में ये 39 के होंगे। ये एक पामिस्ट्री के हिसाब से काफ़ी इंटरेस्टिंग पाम है। अभी तक जो हमारे पास हाथ आते हैं उसमें से ये कंप्लीट डिफरेंट पाम है। इनके इश्यू जीवन के कंप्लीट अलग है और वो सारा शो भी हो रहा है। इन्होंने लिखा है तेईस साल से डिप्रेशन झेल रहा हूँ, यानी थर्टी नाइन में से तेईस गए, लगभग हो गए थर्टी सिक्स और दो, सोलह साल। ये सोलह साल के आसपास से डिप्रेशन झेल रहे। फिर इन्होंने लिखा है कभी-कभी डॉक्टर की सलाह भी लेनी पड़ती है, ये भी कंडीशन इन्होंने बताई है। एक और जानकारी दी है, परिवार के सभी व्यक्ति अकाल मृत्यु हो गई है। एक्चुअल में ये बहुत गहन अध्ययन का सब्जेक्ट है, मैं इतना ज्ञानी नहीं हूँ कि ये अकाल मृत्यु वाली चीज़ें ये मैं देख पाऊँ, यानी इतना अभी तक मैं ज्ञानी नहीं बना। तो केवल एक जवाब को छोड़कर, इसका छोड़कर सारे सवालों के जवाब आपके हाथ पर है। पत्नी दो साल से अलग रह रही है। अब इनके जुपिटर माउंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस पर भी मैं आऊंगा। पांच साल से यूरिनरी सिस्टम में तकलीफ है। छह साल पहले माताजी का इनके मृत्यु हुआ, उसके बाद सब कुछ छिन्न भिन्न हो गया। और एक जानकारी दी है, छह साल से साठ सत्तर लाख का नुकसान हुआ, वो दिख रहा है, वो मैं जब धन रेखा पर आऊंगा तो दिखाऊंगा। मैं अपनी बात सही तरीके से बता नहीं पाता, उसे लिख कर रखना होता है। डॉक्टर के पास भी जब जाते हैं तो इसका क्या कारण है वो भी इनके हाथ पर दिख रहा है। और बंधा हुआ महसूस करता हूं, सारे काम देरी से होते, ये सारी कॉमन प्रॉब्लम है ड्यू टू बहुत सारी रेखाएं आपके डिस्टर्ब है उसके कारण। अब मैं आपके एक एक करके, आपने कहा तेईस साल से मैं डिप्रेशन झेल रहा हूं, ये देखिए, ये यहां से ये लाइन पकनी चालू हुई और यहां तक लगभग ये रेखा एकदम जैसे हमें कोई फोड़ी हुई हो और उसके आसपास एक लाल तरह की चीज हो जाती है मवाद होने के पहले, या मवाद होता है उसके आसपास की जो चमड़ी होती है वो जिस तरह की होती है, सेम दोनों लाइनें इसी तरह की मवाद की तरह ही शो हो रही है, चाहे वो जीवन रेखा हो चाहे माइंड लाइन हो। अब ये डिप्रेशन की बात की तो ये लगभग ये पीरियड इसी के आसपास का पीरियड है, पंद्रह सोलह के आसपास का ही, और ये लगभग रहेगा इनके जीवन में इस तरह का दबाव लगभग 45 तक इनके जीवन में ये दबाव रहना चाहिए। 43, 44 या 45, क्योंकि यहाँ पर चमड़ी मिक्स होती है तो एग्जैक्ट एज निकालने में थोड़ी सी तकलीफ होती है। एक दो साल प्लस माइनस 43 से लेकर 45 तक में आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। जो आप डिप्रेशन की बात कर रहे हो, भय आपको लग रहा है, ये केवल और जो लिख लिख कर रखना पड़ता है आपको, ये सारा कारण आपकी देखिए ये पूरी मवाद जैसी लाइन है और उसमें भी ये बढ़ते बढ़ते यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, यानी एज लगभग 31 के आसपास से आपको ये प्रॉब्लम ज़्यादा फेस करनी पड़ी होगी, अप टू यहाँ तक करनी पड़ेगी आपको। ये कंडीशन आपके हाथ में है। सेम कंडीशन आपको जो हेल्थ का इश्यू है, तो जीवन रेखा जब इस तरह की होती है ये भी प्रॉब्लम देती है, हेल्थ का इश्यू देती है। अब इतना मैं ज्ञानी नहीं हूं कि यूरिनल प्रॉब्लम कहां से होती है या हार्ट की प्रॉब्लम कहां से होती है, वो इंडिकेशन मेडिकल पामिस्ट्री का मुझे नॉलेज नहीं है और ना ही कभी मैंने लेने की कोशिश की, ना इस तरह की कोई जानकारी एकत्र की। हाँ, इंटरेस्ट जरूर है कि अब कहीं ना कहीं मेडिकल के अंदर भी नॉलेज लेने जाना चाहिए, पर वो पता नहीं चलता। पर हाँ, जीवन रेखा जब आपकी डिस्टर्ब होती है तो आपका जीवन भी डिस्टर्ब होता है, उसमें भी तकलीफें आती है। मेरे पास एक बंदा आया था ऑफिस के अंदर, उनका हाथ देखा, कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं था, ना उनका जुपिटर माउंट डिस्टर्ब था, ना कोई दूसरा प्रॉब्लम दिख रहा था, फिर भी उनकी पत्नी उनसे दूर रह रही थी। उनका पाम जब मैंने एलईडी, एलसीडी या जो भी टीवी होते उन पर फोकस किया, उस पर देखने की कोशिश की, क्योंकि स्क्रीन बड़ा होता है, तब जाकर जीवन रेखा दिखी उनकी। जीवन रेखा पूरी डिस्टर्ब थी और उसके कारण उनका जीवन पूरा डिस्टर्ब था। अब मैंने वो पीरियड भी बताया, हो सकता है दो चार साल के बाद उनका मैसेज भी आ जाए कि अब सब कुछ सेटल हो गया है। तो ये कंडीशन इनके हाथ में है। जब जीवन रेखा आपकी डिस्टर्ब होती है तो जीवन भी डिस्टर्ब होता है, स्वास्थ्य भी डिस्टर्ब होता है। अब अलग अलग लोगों को अलग अलग इश्यू जीवन में आते हैं और यहाँ पर ये माइंड लाइन डिस्टर्ब होती है तो ये याद शक्ति में भी प्रॉब्लम देती है, और उसमें भी खासकर अभी वर्तमान पीरियड में तो काफ़ी दबाव है, काफ़ी दबाव।
ये दबाव रहता है हमारे सर पर भरपूर, और यही कारण है भय का। हाँ, जनरली भय कहाँ देखा जाता है? आप लोगों ने कभी पामेस्ट्री में किसी की प्रिंट ली हो तो जब प्रिंट लेते हैं और ये पार्ट अगर मिसिंग हो, प्रिंट ये यहाँ पर काफी सुंदर दिख रहा है ये पार्ट, पर जब हम प्रिंट लेते हैं तो यहाँ पर आपको इस तरह का शेप बनता हुआ दिखेगा, ये पार्ट ऐसे दिखेगा, प्रिंट में नहीं आएगा। वैसे लोगों को अनजाना भय सताता है। ये तो हो गई प्रिंट की बात, पर अब तो फोटोग्राफ्स है, पर ये जो पेन समझ रहे वो केवल ये माइंड लाइन के कारण है, और वर्तमान समय में तो ये काफी पकी हुई है, ये कंडीशन है। तो ये 43 45 तक आपको ये पेन रहेगा, उसके बाद सॉल्व हो रहा है। और ऐसे भी ओवरऑल सब कुछ हिसाब किताब लगाए तो इसी पीरियड के आसपास आपका जीवन सब कुछ सेटल होते हुए दिख रहा है। इसी पीरियड के आसपास आपकी मेडिकल प्रॉब्लम भी इसी पीरियड के आसपास सॉल्व होती हुई दिख रही है। लगभग ये लास्ट राहु रेखा के पीरियड के बाद आपको सॉल्व होती हुई दिख रही है, और उसके पहले ही यहां तक। और धन रेखा पर भी अगर डिस्टर्बेंस देखें तो लगभग इसी पीरियड के आसपास है, मैंने एग्जैक्ट निकाला नहीं है, क्लोजअप आपका काफ़ी क्लियर है, मैं उस पर आऊँगा। तो वो सारा प्रॉब्लम आपका इसी पीरियड के आसपास सॉल्व होता हुआ जीवन का दिख रहा है। आपने सेकेंड मैरिज का भी कहा है, तो मैं तो आपको वेट करने कहूँगा कि आप वेट करिए, ये सारी चीज़ें सेटल होती दिखेगी। मुझे आपके हाथ पर कोई सेकेंड मैरिज शो नहीं हो रही है, तो थोड़ा साल और संघर्ष में निकाल लीजिए और धीरे धीरे सॉल्व होता हुआ आपको दिखेगा, जब आपकी जीवन रेखा, आपकी माइंड लाइन सारी सुधर जाएगी। तो ये कारण है, दूसरा कुछ नहीं। काफ़ी उत्तम पाम है, अच्छा खासा विकास करोगे। फाइनेंशियल कंडीशन कब सुधरेगी मैं वीडियो में बता दूंगा। बच्चों को अच्छा एजुकेशन दे पाओगे, हंड्रेड परसेंट बहुत अच्छा एजुकेशन दे पाओगे। हेल्थ कब सुधरेगी वो मैंने बता दिया आपको। सारी चीज़ें 43 से लेकर 45 के बीच में सारी चीज़ें सॉल्व होते हुए आपके जीवन की आपको दिखेगी। हाँ, हेल्थ बहुत अच्छी तो नहीं रहने वाली, पर इतनी खराब नहीं रहेगी। ये अगर 100 परसेंट इसको खराब गिनेंगे तो 10-15 परसेंट तो आपको प्रॉब्लम रहेगा ही, पर वो आपको पता भी नहीं चलेगा क्योंकि आपने इतना पेन उठाया रहता है उसमें 15 परसेंट महसूस भी नहीं होता। जिसने 100 प्रतिशत दुख उठाया रहता, अगर उसको 15 प्रतिशत दुख हो तो उसको महसूस भी नहीं होता।
जेल की संभावना जब हमारी यहाँ पर कोई एक इस तरह की कंडीशन बनती है, इतना पास में नहीं, ये पति पत्नी के बीच में प्रॉब्लम क्रिएट करवाता है। पर ये जो क्रॉस होता है, यहाँ पर अगर कोई क्रॉस हो तो पर ये सनातन सत्य नहीं है। और हमारी जीवन रेखा जब थोड़ी सी डिस्टर्ब हो तो हमें ये इस टाइप का चांस रहता है। पर कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वाली स्थिति आपके हाथ में नहीं शो हो रही है तो ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी शादी का योग मुझे कहीं पर भी नज़र नहीं आ रहा है मेरे ज्ञान के अनुसार। फेमस लेखक बन पाऊंगा, लेखक आपको राइटिंग शो हो रही है पर लेखक बन पाओगे ऐसी कोई जिनकी किताबें छपती, जनरली किताबें अगर कोई ये माइंड लाइन चल रही है उस पर से कोई एक लाइन चले इस तरह से, तो ऐसे लोगों की किताबें छपती और फेमस बनता है व्यक्ति, यहाँ पर कोई ना कोई यश साइन हो, तो एक आभास सा है। पर मेरे हिसाब से लेखक से अच्छा आप कोई दूसरी जगह दिमाग लगाइए। विदेश सेटलमेंट के चांस काफ़ी उज्जवल है और मैं तो कहूँगा अभी चले जाइए आप। शेयर इन्वेस्टमेंट करूँ, हाँ, एक 43 44 के बाद इन्वेस्टमेंट करिए, मैं उसमें ना नहीं कहूँगा। जब तक आपके जीवन में फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, आपकी रेखा डिस्टर्ब है, तब तक आप कोई वो कार्य मत करिए। अब आपने शुक्र का तिल बताया, तो यहाँ पर मुझे कहीं पर भी शुक्र का तिल शो नहीं हो रहा है, तो मैं उसके बारे में कैसे जजमेंट दूं? हाँ, तिल होने पर एक बार विजातीय वर्ग, यानी अगर पुरुष है तो महिला के द्वारा और महिला है तो पुरुष के द्वारा एक बार नाम खराब होता है, एक ही बार जीवन में, बार बार नहीं होता। तो ये सारी चीज़ें इनको छः सात सालों में इन्होंने जानकारी दी है, छः सालों में साठ से सत्तर लाख का नुकसान हुआ है, वो आपकी क्लियर कट शाइन शो हो रही है। ऐसी फेट लाइन हमें नुकसान ही देती है, वो मैं आपको इंडिकेट बता दूंगा। और बाकी की जो कार्य होता है वो राहु रेखा जब आती है उस समय भी हमारे जीवन में हमें आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ता है। ये सारी कॉमन चीज़ है, पर आपकी हेल्थ की और जो मेडिकल से रिलेटेड इश्यू है उसके बारे में ज़्यादा फोकस था शुरुआती दौर में, तो वो मैंने बता दिया इस कारण से। और पूरी लाइफ आपको 43 से लेकर 45 तक में सेट होते हुए दिखेगी। ऐसा लगेगा जैसे कुछ हुआ ही नहीं था, सब कुछ सेटल हो गया जीवन में और आप सक्सेसफुल रहोगे। उच्च मध्यम वर्ग का हाथ है ये, अच्छे खासी संपत्ति भी जमा कर लोगे, अच्छे खासी प्रोग्रेस भी हो जाएगी, सब कुछ है, कहीं पर भी कोई चिंता वाली बात नहीं है। अब आपको रेगुलर मैं palm analysis करता हूं।
जब किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी सीधी रेखा हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में अपॉर्चुनिटी आती है, उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। इनका जुपिटर माउंट देखिए कितना उत्तम है। पारिवारिक समस्या होनी नहीं चाहिए। और एक जानकारी इन्होंने दी है कि उनके वाइफ के माइंड लाइन पर एक यव साइन भी है, तो वो भी एक कारण हो सकता है। और इनके जीवन रेखा भी डिस्टर्ब है तो वो भी कारण हो सकता है, क्योंकि ऐसा केस मैं देख चुका हूं। कभी-कभी हम स्टॉप हो जाते, हमें जवाब नहीं मिलता, तो बहुत सारे माध्यमों का हमें यूज करना पड़ता है, तब जाकर हम तह तक पहुंच सकते। ये पाम पूरा स्क्वेरिश पाम है। ऐसे लोग खूब मेहनती होते और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते। पर मेहनत भी कब फलित देती है? जब हमारा सारा समीकरण सेट होता है, सारी चीज़ें एक जगह सेटल होती है, तब जाकर हमें सफलता मिलती है। तो ये सफलता तो हंड्रेड परसेंट मिलेगी। फर्स्ट फैलेंज भी नुकीला है तो कार्य के प्रति जिद होगी। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ बात करने में, तथ्यों के साथ बात करने में काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं। और जिनका अंगूठा मांसल होता है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने हितों की रक्षा करने वाला होता है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहेगी। एक ये उंगली बैंड भी हो रही है तो व्यक्ति को धार्मिक भी बनाती है। अब ये पहले धार्मिक नहीं थे, एक साल से ये धार्मिक बने और इनका कहना है कि मेरे हाथ में फिश साइन आने के बाद ही मैं धार्मिक बनाऊं। और वो साइन शो भी हो रही है, स्मॉल स्केल में दिख रही है, पर हो बहुत लोगों के जीवन में होता है। व्यक्ति जैसे ही फिश साइन आती है दयालु धार्मिक हो जाता है। सूर्य की उंगली बड़ी है तो व्यक्ति हिम्मती स्वभाव का होता है, जेब में पचास हजार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो ले सकता है। ये बैंड होती है जब फर्स्ट फैलेंज, तो व्यक्ति को पैसा कमाने की ललक अच्छी खासी होती है और ये कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ साइड में करके पैसा कमा ही लेते हैं। और ये भी फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है। और जिस व्यक्ति की अगर इनकी रेखाएं जब, जब सुधरेगी तो ये दोनों उंगलियां चमत्कार करेगी इनके जीवन में, क्योंकि ऐसे लोग सफलता पाते ही है जिनकी उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंचती है और अंगूठा इतना अच्छा हो, उसमें कोई दो राय नहीं। डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। हमने आगे काफ़ी समय ले लिया, हम थोड़ा सा स्पीड रखेंगे।
बुध पर्वत पर एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, ये लाइन इटसेल्फ शो करती है कि बुढ़ापा आपका अति उत्तम जाने वाला है। व्यक्ति सुंदरता पाता है इन लाइनों के कारण। हाँ, थोड़ा सा पर्वतीय दबाव तो मन की बात नहीं कर पाता, वहाँ से निकलने के बाद याद आता है मन की बात करनी है, पर बिजनेस सेंस पावरफुल होता है ऐसे लोगों का। दो चार भाषाओं के जानकार भी होते हैं। और ये पार्ट जरा सा उभारो तो व्यक्ति को नाम के प्रति जिज्ञासा ज़्यादा होती है। यहाँ पर कहीं ना कहीं अगर ये यश साइन बनती होगी इस तरह से तो व्यक्ति को यश प्राप्त होता है, और यह साइन अधूरी भी हो तो भी मैंने यश प्राप्त करते लोगों को देखा है। केवल ये एक ही साइन ऐसी है जो यश देती है। सेकंड चीज देखे तो सूर्य रेखा कंटिन्यू चल रही है, ऐसे लोग कंफर्टेबल इनकम जीवन में करते हैं, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, कंफर्टेबल इनकम व्यक्ति के जीवन में आती है। अब यहाँ पर एक आभास सा होता है कि ये फिश साइन है, मैं इनके दो चार क्लोजअप है उस पर लेकर चलता हूँ। एक समय लगता है कि ये, ये बन चुकी है, पर कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि अधूरी भी है, तो इस पर हम ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। हाँ, एक यहाँ पर ये कंप्लीट है, ये छोटी सी कंप्लीट बनी हुई है, दो से तीन एम एम की फिश साइन है। पर ये भी जब धन रेखा अच्छी होती, इतनी छोटी भी महीने की दो से तीन लाख रुपए की इनकम देने में सक्षम होती है। अगर ये बन गई तो ये अच्छी खासी उन्नति जीवन में करेंगे। और एक साइन यहाँ पर भी छोटी सी बनी हुई है जो इस फोटोग्राफ में नहीं आई, दूसरे फोटोग्राफ में अच्छी तरह से शो हो रही है। तो दो साइनें तो क्लियर कट दिख रही है। अगर ये मोटी बन जाती है तो बेस्ट काम होता है। और कभी-कभी व्यक्ति का तकदीर बहुत जोर करता हो तो इस तरह की जब कंडीशन होती है तो ये भी बन जाती है लोगों के। पर ये सच्चल अभी इसे सिख चल्ली के ख्याल मान सकते हैं, पर ऐसे बनते देखा है मैंने लोगों के जीवन में। जब परिवर्तन आना होता है तो ट्रिमेंडस ग्रोथ मिलती है, और ये बन गई तो व्यक्ति ट्रिमेंडस ग्रोथ पाता है। और मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन काफ़ी अच्छी है, तो जीवन में एक से अधिक प्रॉपर्टी खरीदेंगे या निर्माण करेंगे। फिलहाल कहीं पर भी मुझे ये स्क्वायर बनते नहीं दिख रहा है। अगर ये स्क्वायर कंप्लीट होता है कहीं पर भी तो व्यक्ति का मल्टी सिटी का काम होता है। पर इंक लगाने के बाद भी मुझे क्लियरिटी नहीं है कि व्यक्ति और यहाँ पर भी देखिए एक आभास सा होता है कि ये साइन भी या तो बन रही है या बनने वाली है। अगर ये सारी चीज़ें हो गई तो इनके जीवन में भयो भयो। एक और चलो, यहाँ पर भी बन चुकी है, इस पार्ट में भी बन चुकी है। तो दो से तीन साइनें इनके हाथ में है। इस पर तो अभी ध्यान गया, ये तो काफी क्लियर है। तो आपके पास पैसा तो आएगा, भले बचे कि नहीं बचे, पर पैसा आएगा। एक सर्टन एज तक आपको जीवन में तकलीफ है। और ये सनलाइन के तो बारे में मैंने जिक्र कर लिया। यहाँ पर देखें शनि पर्वत पर तो एक लाइन जुपिटर की ओर जा रही है, एक सीधी जा रही है और एक यहाँ पर भी जा रही है। तो ये ऐसे लोगों का बुढ़ापा अच्छा रहता है, ये कंटिन्यू प्रोग्रेस है और कहीं ना कहीं विदेश से धन प्राप्ति के योग भी है। तो बुढ़ापा काफ़ी अच्छा रहने वाला आपके जीवन में, कोई प्रॉब्लम नहीं। और ये लाइन चार बेनिफिट दिलाती, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। व्यक्ति सरकारी लाभ, पॉलिटिकल लाभ और जो भी कार्य करता है, चाहे जॉब करे तो भी बड़े स्थान पर पहुंचता है और खुद का काम करे तो भी बड़े स्थान पर पहुंचता है। तो ये सारे समीकरण काफ़ी ओके है। जुपिटर माउंट भी काफ़ी उत्तम है। इस तरह का जुपिटर माउंट व्यक्ति को कहीं ना कहीं पारिवारिक और सांसारिक सुख देता है, जो अभी है नहीं पर आगे जरूर मिलेगा इनको, हंड्रेड परसेंट मिलेगा, क्योंकि ये तकलीफ देने वाला जुपिटर माउंट नहीं है। एक लाइन चल रही है, ये व्यक्ति को धार्मिकता देती है और पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी में ध्यान जाता है। और एक हल्की सी लाइन यहाँ पर भी बनी है, ये भी बुढ़ापे में प्रोग्रेस शो कर रही है। अंदरूनी मंगल अच्छा है तो व्यक्ति हिम्मती होता है, शरीर की ऊर्जा काफ़ी अच्छी होती है। बाहरी मंगल पर एक दो रेखा है जो पुलिस स्टेशन और कोर्ट के दर्शन कराएगी। ये जब शाइन करती है तो पर्सनल लेवल पर प्रॉब्लम आता है। और बाहरी मंगल भी अच्छा है, जब किसी से मिलोगे तो एनर्जी के साथ मिलोगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। आपकी पूरी जीवन रेखा ही इस तरह से चल रही है। तो आपका विदेश सेटलमेंट बहुत आसान है, बहुत आसान। आज भी अगर ट्राई करो तो आपके लिए पॉसिबल है। और यहाँ पर छोटे छोटे ट्रायंगल भी बन रहे हैं, ये भी विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा जाता है, या व्यक्ति कवि होता है, दो में से कोई ना कोई एक लाभ मिलता है। ये लाइन व्यक्ति को एडिक्शन लाइन है। एक दो घंटा काम करने के बाद खालीपन महसूस होता है, उस खालीपन को भरने के लिए कोई ना कोई व्यसन लगाता है, जैसे चाय, कॉफ़ी, इस तरह का कोई ना कोई व्यसन व्यक्ति अपने जीवन में लगाता है। दवाई है, कामुकता है, बहुत तरह के व्यसन है। मनी ट्रायंगल भी काफ़ी अच्छा बना हुआ है, तो जीवन में विकास तो उत्तम होने वाला है, कहीं प्रॉब्लम नहीं है। और जिनका चंद्र अच्छा होता है उसको पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं भाती है, अच्छे परचेसर होते हैं, रिफाइंड सोच होती है, ये सारे लाभ मिलते हैं। शुक्र पर्वत भी काफ़ी उत्तम है, शुक्र पर्वत में भी कोई कमी नहीं है। लाइफ जब सेटल होगी हर तरह की लग्जरी आपको प्राप्त होगी, हर तरह की। कपड़े अच्छे पहनते व्यक्ति, अच्छी तरह प्रेजेंटेशन होता है, पैसा कमाने का शौक होता है, पैसा खर्चने का भी शौक होता है, एक अलग ही तरह ऊर्जावान व्यक्ति होता है जिनका शुक्र अच्छा होता है। यहाँ पर शुरुआत में दो फोर्क बन रहे, ऐसे लोग अपनी बातों को बहुत अच्छी तरह से समझा पाते लोगों के सामने, पर इनकी हृदय रेखा भी देखे तो हृदय रेखा भी इसी तरह सूजन भरी है, रेडिश ये कंडीशन होती है तो कहीं ना कहीं दबाव रहता ही है जीवन में, झंझटों भरा जीवन रहेगा, व्यक्तिगत जीवन इतना उत्तम तरीके से नहीं जी पाता व्यक्ति। अब माइंड लाइन, माइंड लाइन पर एक समय लगता था कि ये लाइन फेट लाइन है, पर ये फेट लाइन नहीं है, ये डबल माइंड लाइन है। यहाँ से चली, ये ज़्यादा प्लानिंग करवाती है आपको और साथ में जुपिटर को भी टच कर रही है, तो प्लानिंग भी ज़्यादा करते होंगे जीवन में, प्लस साथ साथ में एम्बिशियस भी होंगे। और ये लाइन चलकर यहाँ से ये डबल हो रही है, मैं क्लोजअप में लेकर चलता हूँ और ये फोर्क बनता है। ये जब बनता है तो ऐसे लोगों का लिखने की कला किसी को बहुत अच्छी आती है, कम्युनिकेशन आता है। तो जब ये मैंने जो पीरियड बताया 42, 43 के आसपास, इनके जीवन की रफ्तार भी बढ़ेगी, विकास भी अच्छा इनके जीवन में होगा। इसी पीरियड के बाद सारे समीकरण 43, 45 के आसपास ही बेटर हो रहे सारे समीकरण, और ये लिखने की यार आपको अग्रसर करती है, ये कारण है। पर एक लेखक के हाथ में इस तरह से कहीं ना कहीं जीवन रेखा अपने माइंड लाइन से इस तरफ ऑफ शूट जाता है, तो ऐसे लोग लेखक बनते हैं। पर इस तरह की संभावना आपके हाथ में कहीं शो नहीं हो रही है। अब आपकी जीवन रेखा पर चले तो उसके लिए कलर लगाया हुआ हाथ है, उस पर चलते हैं।
एक 24 के आसपास अगर ये रेखा यहाँ पर स्टॉप होती होगी तो इलू इलू हुआ होगा और ये रेखा काट के चलती होगी तो इस पीरियड में आपको 24 के आसपास कोई ना कोई तकलीफ आई होगी। और इसी पीरियड में आपको एक ऑफशूट भी था तो कोई ना कोई सफलता भी आपके जीवन में आपको प्राप्त हुई होगी। उसके बाद 29 के आसपास ये माइंड लाइन को टच कर रही है तो यहाँ पर आपके जीवन में इलू इलू हुआ होगा। और एक लाइन यहाँ से निकलकर ये इस तरह से टच कर रही है। इस पीरियड में आपकी 30 के आसपास शादी हुई होगी। अब देखिए जनरली लोगों की लाइनें ऐसे चिपकती है, पर इनको यहाँ पर इलू इलू लिखा हुआ था यहाँ पर, तो इस तरह से ईश्वर ने इस तरह से दे दी लाइन शादी की, और यहाँ पर शादी हो गई इनकी जीवन की। उसके बाद एक राहु लाइन काट रही है आपको इसी पीरियड में 31 के आसपास छोटी सी, और एक राहु लाइन आपको 34 के आसपास काटी होगी, और एक 36 में है, और एक आपके जीवन में यहाँ पर 39 और 40 के आसपास। मैं वापस आता हूँ उस पर। ये हो गई 24 के आसपास की राहु रेखा या इलू इलू, और इसी पीरियड में ऑफशूट। उसके बाद 29 की ये इलू इलू और ये शादी। उसके बाद 31 के आसपास एक छोटी सी लाइन कट कर रही है आपको, एक 34 की लाइन कट कर रही है, एक 36 में लाइन कट कर रही है छोटी सी, एक 39 में कट कर रही है, और उसके पास में ही एक 40 के पास भी एक छोटी सी लाइन है, और फिर 43 और 44 यहाँ पर दो छोटी छोटी राहु रेखाएं कट कर रही है। यहाँ से आपकी हेल्थ भी अच्छी हो जाएगी, आपके जीवन की भी रफ्तार 43 से 44 के आसपास आपके जीवन में सब कुछ सेटल होते हुए दिखेगा, और ये पूरी जीवन रेखा चलकर इस तरह से चंद्र पर्वत पर जा रही है। और आप ऑलरेडी अपने जन्मस्थल से 200-300 किलोमीटर दूर ही काम कर रहे हो। जितने दूर जाओगे ज़्यादा विकास होगा, पर उस पीरियड में जाओगे तो ज़्यादा प्रोग्रेस मिलेगी आपको। बाकी यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है बताने जैसा। अब आपकी धन रेखा पर मैं सीधे क्लोजअप पर ही चलता हूँ।
अभी आप थर्टी नाइन के हो, थर्टी नाइन में से छः साल यानी थर्टी थ्री। अब ये देखिए, ये यहाँ से इनकी धन रेखा बिगड़नी चालू हुई थर्टी नाइन के आसपास से। ये यहाँ पर मर्ज हो गई ये धन रेखा और ये माइंड लाइन है, और ये दोनों सूजन भरी है, और जब भी ओवरलैप होती है अप टू यहाँ तक ये आपको कष्ट दे रही है। और एक कट लगा होगा आपको थर्टी फोर के आसपास या साढ़े तैंतीस के आसपास, एक थर्टी एट के आसपास लगा होगा। और ये पीरियड तो आपका बहुत ही ख़राब गया होगा, पैंतीस से लेकर थर्टी एट तक का। ये तो पूरा फैल गई है, पूरी धन रेखा फैल गई है। ये तो ट्रिमेंडस आपको लॉस दिया होगा। दो तरह से लॉस होता है, एक तो हमारी ये सूजन भरी रेखा हो तब, हाँ इसी पीरियड में आपको फिश साइन आई होती तो आप कर्जदार नहीं बनता व्यक्ति, पर इस तरह की रेखा व्यक्ति को कर्जदार भी बनाती है। और बाकी का काम जो राहु रेखा काटती है उस पीरियड में भी हमें आर्थिक कष्टों का सामना करना पड़ता है। और ये भी पीरियड अगर देखें आपके जीवन में तो ये 43, 44 तक ही ये कंडीशन है। उसके बाद आपकी धन रेखा धीरे धीरे अच्छी होकर अच्छी खासी चल रही है। और यहाँ से एक और आपको इनकम की स्रोत तैयार होगा, लगभग ये तैयार होगा 43 के आसपास, और ये लाइन सीधी चलकर यहाँ से 49 के आसपास ये काफ़ी ग्रोथ देगी आपको, काफ़ी अच्छा। और ये जुपिटर वाली लाइन और यानी आपके जीवन में 43, 44 तक कष्ट उठाना ही है, चाहे वो तबीयत का मामला हो, चाहे आपका डिप्रेशन का मामला हो, किसी न किसी तरह आपको कष्ट उठाना ही है। हाँ, जब हम फिश साइन गिन रहे तो अब होगा क्या, जितने पैसे की जरूरत होगी उतना पैसा आपके पास आता रहेगा, और जैसे ही धन रेखा सुधरेगी वैसे ग्रोथ दस गुना बीस गुना ज़्यादा होगा। तो ये कंडीशन है। मेरे ज्ञान के अनुसार जो जो था मैंने सारा डिलीवर कर दिया। आशा रखता हूँ सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।